चक्रवर्ती सम्राट अशोक फाउंडेशन की ओर से आज बुद्ध जयंती के मौके पर 2586 किलो की खीर बनाई गई है। खास बात यह है कि इस खीर के निर्माण के लिए वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाया जा रहा है। आयोजक ने बताया कि इस कार्यक्रम की तैयारी करीब एक महीने से चल रही है।
हम फिलहाल खड़े हैं बेजनबाग इस एरिया में, जहां पर सम्राट अशोक चक्रवर्ती फाउंडेशन की तरफ से जो है, अ, 2586 किलो की खीर बनाई जा रही है, जिसका रिकॉर्ड भी अभी बनने जा रहा है। हमारे साथ, अ, समिति के कुछ सदस्य हैं जिनसे हम बात करेंगे। अ, मुझे बताइए, ये जो खीर बनाई जा रही है किस उपलक्ष्य में है और क्या, अ, किस तरह से बनाई जा रही है?
मैं सबसे पहले बी एस एन के सभी दर्शकों को और, अ, बी एस एन के ऑर्गेनाइजर और हमारे रिपोर्टर भाई को भी मैं बहुत, अ, मुबारकबाद दूंगा, क्योंकि हमें बहुत ज़रूरत थी कि आज, अ, पूरा विश्व तथागत भगवान बुद्ध की वैशाख पूर्णिमा, जो कि 2586 वर्ष पूर्ण, अ, के अवसर पर हमारा ऑर्गन-, ऑर्गेनाइजर कमेटी जो चक्रवर्ती सम्राट अशोक फाउंडेशन के नाम से हमने इसको स्थापित किया है और पिछले एक महीने से हम लोग लगातार, अ, इसके पीछे वर्क कर रहे हैं, क्योंकि, अ, आप देखा जाए तो बुद्धा का जो भी उनका इतिहास रहा है, अ, बहुत, अ, अधिक उन्होंने परिश्रम लिया है, बहुत अधिक चले हैं वो। ये चलने के बावजूद जब वो एक ऐसे पड़ाव पे आए थे कि उनका शरीर उनका साथ छोड़ना, छोड़ना शुरू हो गया था, तो ऐसे ही, अ, समय पे आज के दिन पे सुजाता जी ने उनको, अ, खीर का दान की थी और उस खीर के वजह से एक पूर्ण जीवन, जीवनदान, अ, अगर कहा जाए हम लोग तथा जी को, तो वो जीवनदान के रूप में हम लोग देखते हैं। तो उसी का एक महत्वपूर्ण हिस्सा समझकर आज हम पूरा हमारा भीम वादड़, युवा भीम मैत्री संघ, अ, हमारा फाउंडेशन, चक्रवर्ती फाउंडेशंस और हमारे जितने भी साथी लोग हैं, उन्होंने अपना एक एक योगदान, अमूल्य योगदान जो उन्होंने हमें दिया है, उसके लिए हम बहुत बहुत, अ, उनके आभारी हैं। साथ ही यहाँ पे भी 9 बजे, अ, महापरित्राण पाठ की भी यहाँ पे व्यवस्था की गई है कि जो पतन शुद्ध है वो यहाँ पे हम लोग, अ, ऑर्गेनाइज़ किए हैं। तो मैं आप सभी दर्शकों में नि-, निवेदन करूँगा कि अगर मेरी आवाज़ आप तक पहुँचती है बी एस एन के माध्यम से और आप घर बैठे हो तो कृपया ये जो विश्व रिकॉर्ड बनने जा रहा है इस बेबाग मैदान पे, अ, आप देख रहे हैं मेरे पीछे, अ, सारी खीर की प्रक्रिया चल रही है और आप आइए, हम आपको, अ, विशेष तौर पर हम आपका स्वागत करेंगे और आप सभी दर्शकों को मैं पुनः एक बार, अ, वैशाख पूर्णिमा की मैं हार्दिक शुभकामनाएं देता हूँ।
हमारे साथ और भी सदस्य हैं जिनसे हम बात करेंगे, किस तरह का आयोजन है, क्या कहेंगे आप?
मेरा नाम निखिल वानखेड़े है। हमारा संगठन काफ़ी दिनों से इसकी तैयारी कर रहा है और इसका अच्छा फल हमें दिख रहा है और हम चाहते हैं कि लोगों को एक संदेश जाए इससे कि भारत देश को या दुनिया को युद्ध की नहीं बुद्ध की ज़रूरत है। बुद्ध भगवान ने शांति का एक राह राह दिखाई है, तो उसी प्रकार सब काम शांति से हो रहा है। नेचर भी हमारा साथ दे रहा है। इतनी धूप थी, जब से कड़क धूप हो रही थी, और आज जैसे हमारा काम शुरू हो चुका है तो हमारे छाँव भी मिल चुकी है। और हमारे सारे दोस्तों का, हमारे सारे परिवारजनों का हम धन्यवाद करेंगे जिन्होंने हमें इतना सहयोग दे के हमारे ये काम में हमारी मदद की है।
वर्ल्ड रिकॉर्ड बनने जा रहा है, क्या कहेंगे आप इस बारे में?
इस बात की बहुत खुशी हो रही है हमें और इसलिए इसके लिए हम काफ़ी दिनों से मेहनत कर रहे हैं, एक महीने से मेहनत कर रहे हैं सारे लोग। कल भी बहुत ज़्यादा मेहनत की है। जैसे कि आप कढ़ाई देख सकते हैं, एक कढ़ाई का वज़न काफ़ी ज़्यादा है, उसको लाने के लिए काफ़ी मशक्क़त की की गई है हम, हम लोगों की तरफ से, जो कि एक जने से उठा, एक क्या दस लोगों से उठाई नहीं जाती है वो, तो उसको क्रेन के माध्यम से हमने लाने की कोशिश की है।
ढाई हज़ार ढाई हज़ार किलो के आसपास का ये पूरा खीर का आयोजन है, किस तरह से तैयारी की, कितना मटेरियल लगा इसमें?
इसमें मटेरियल काफ़ी सारा लगा है, इसमें इसमें दूध लगा है, राइस लगा है और काफ़ी सारे ड्राई फ्रूट्स डाले गए हैं जो कि बहुत अच्छे लेवल पर डाले गए हैं हमने। और अभी देखते हैं रात को इसका काउंटिंग शुरू होगा और वर्ल्ड रिकॉर्ड में इसका नाम दर्ज हो जाए होगा।
आप देख सकते हो मेरे पीछे जो है दो कड़ी का जो है यहाँ पर चूल्हे पे रखे गए हैं, जिसमें अभी फ़िलहाल चावल उबालने के लिए डाले हैं जो और ड्राई फ्रूट्स भी इसमें डाले गए हैं और दो कड़ियों कड़ियों में डिवाइड किया गया है और बहुत बड़ा आयोजन है। काफ़ी लोग हैं जो इस पूरे प्रक्रिया में सहयोग दे रहे हैं और इस तरह से ये पूरा आयोजन है जो जिसे पकने के लिए करीब छः सात बजेंगे और जिसके बाद एक कार्यक्रम के साथ इसका जो है डिस्ट्रीब्यूशन लोगों में किया जाएगा। कैमरा पर्सन अजीत कुंवर के साथ मैं प्रकाश शुक्ला, INBCN NEWS, nagpur.